जिट्टू गूड इवनिंग टू आल मैं आपका मनोज सर्थ देवगर फाउंडेशन के पढ़ें और पढ़ाएं पटल पर आपका हर्दिक स्वागत करता हूँ स्टुडेंट्स आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक से होगे चलो हम स्टार्ट करते हैं आज हम लोग लास्ट क्लास में देखे थे डिसकस के वेटे डेरिवेटिव उसके सारे बेसिक्स सारे कंसेप्ट्स और डिफरेंट काइंड्स आफ रूल्स जिन में हम लोग नॉर्मल डेरिवेटिव कोसेंट रूल, प्रोड़क्ट रूल, चेंड रूल, इन सभी बातों को हमने डिसकसन किया था और आगे भी बताय था कि बहुत सारे और भी रूल से इंप्लिसिट रूल, पेरेमेट्रिक रूल, इनवर्स रूल, लोगरत्मिक रूल, एक्सपोरेंशियल रूल इस तरह के बहुत सारे और भी टाइप्स के डिफ्रेंसेशन है, जिनको हम लोग आज देखते हैं तो स्टुडेंट्स सबसे पहले चेंड रूल के बाद आता है इंप्लिसिट रूल, तो डेरिवेटिव औफ इंप्लिसिट फॉंक्शन हम लोग कैसे समझेंगे कि ये इंप्लिसिट फॉंक्शन है, तो हमने देखा कि जो भी डेरिवेटिव हमारे पास, जिस टाइप का डेरिवेटिव करने के लिए आता था, वो y equal to होता था, या f of x equal to होता था, जब हम उसको डेरिवेटिव करते थे, तो dy by dx, x के respect में क्यों करते हैं, मैंने discuss किया था, या फिर f of x अगर रहेगा, तो f डेस्ट x करते हैं, अब इंप्लिसिट फॉंक्शन का पैटर्न हमें कैसे पता चलेगा, तो there are more than one y in a question, इनमें y equal to नहीं रहेगा, कई चिगए, एक सिच्वेशन में, एक सिच्वेशन में, x और y का कई चिगए function रह सकता है, जैसे हम एक questions उठाते हैं, ncrt book को prefer करते हुए, क्योंकि अब बेस वहीं से है, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, example 25, y plus sin y equal to cos x, y plus example 25, 25, y plus sin y, sin y, sin y equal to cos x, अब जैसे मैंने कहा, कि यहाँ y equal to नहीं है, y equal to नहीं है, y plus sin y, so more than one y exist in a question, ठीक है, एक single y भी हो सकता है, but y equal to नहीं होगा, y और x का constant का कुछ ऐसे combinations होगा, तो उस condition में अगर हमारे पास कभी भी y equal to, या f of x equal to direct नहीं हो, x और y का mix up हो question में, तो वो हमारा implicit function का pattern होता है, और उनमें हम क्या करते हैं, exactly पहले की तरह ही करते हैं, दोनों तरफ differentiate करेंगे with respect to x, उसके बाद एक तरफ LHS को हम dy by dx रखेंगे, और that equal to non dy by dx term upon coefficient of dy by dx term, तो उसको solve करने का तरीका वही होता है, कि हम दोनों तरफ differentiate both sides with respect to x, अब y का differentiation dy by dx और sin y का हो जाएगा cos y dy by dx, dy by dx और cos x का हो जाएगा minus sin x, minus sin x, यहाँ पर भी sin x अगर रहता, तो उसका differentiation cos x होता, sin y है, इसे लिए cos y और फिर y का dy by dx, अब यह dy by dx term, dy by dx term हम common लेंगे, और इनमें 1 plus cos y और equal to minus sin x, और जैसे मैंने बताया कि dy by dx जो हो जाएगा, वो non dy by dx का term, non dy by dx का term upon coefficient of dy by dx का term, upon coefficient, तो ऐसे हम लोग implicit function का यह करते हैं, यह आप लोग को बिल्कुल clearly दिख रही है, board वगरे perfect है, ओके, तो अब यह हम आगे बढ़ते हैं, next, next, इसके बाद अगर हम लोग कुछ और भी छोटे छोटे सवाल को अगर देखें, exercise 5.3, exercise 5.3, तो सारे questions को जो easy easy questions है, जो छोटे छोटे questions है, वो possible नहीं है सर और इसकी जरूरत भी नहीं है, सारे discuss करना, तो मैं जो main main questions है, जो थोड़े tricky हों, या difficult हों, important है, हम उन questions को ले लेंगे, जैसे exercise 5.3 में ही बहुत सारे questions है, लाइक 15 questions है, तो हम लोग जो कुछ important 4-5 questions है, उनको करके फिर अगला टाइपस देखेंगे, तो अब देखते है exercise 5.3, 5.3 में like जैसे suppose हम 3rd number question देखते हैं, ठीक है, 3rd number, यह उससे बेटर है, 4th number देखते हैं, 1, 2, 3 बिलकुल easy है, बहुत ही simple है, तो हम question number 4 देखेंगे, exercise 5.3 का question number 4, question number 4 कहता है, कि xy plus y square, xy plus y square, equal to 10x plus y, equal to 10x plus y, ठीक है, अब यहाँ पे, just woman student, yes, so xy plus y square, equal to 10x plus y, तो differentiate, differentiate, both sides, with respect to x, अब यह u into v, यह product rule यहाँ पे लगेगा, तो u into v मतलब x को रखे, और y का हो जाएगा dy by dx, प्लस y को रखे, x का हो जाएगा 1, प्लस y square का 2y dy by dx, 10x का derivative क्या हो जाएगा, 6 square x, 6 square x, और प्लस y का dy by dx, यह हो जाएगा, dy by dx, अब हम लोग यहाँ पे जो dy by dx का term है, मैंने पहले बताय था, कि जो implicit functions है, जो कोई भी questions रहता है, जैसे normal होता है, तो उनका pattern क्या होता है, एक term प्लस दूसरा term प्लस तीसरा term प्लस चौथा term, ऐसे रहता है, product rule u into v में होता है, तो u को रखकर v का differentiate, प्लस v को रखकर u का differentiate, कोसेंट रूल u by v का होता है, तो नीचे denominator का square, फिर v को रखकर d by dx of u, माइनस u को रखकर d by dx of v, chain rule, जिसको लोग function आप function कहते हैं, उनके भी बहुत सारे questions को हमने देखा, एक function के अंदर में दूसरा function, तो उसको उनने different type के questions देखा, उसको solve किया, implicit function, जिन में हमारा x और y का combination रहेगा questions में, तो उनको solve करने के time में, नार्मल differentiate करते हैं, जहाँ जहाँ y का term रहेगा, वहाँ वहाँ उसका differentiation dy by dx हो जाएगा, उसके बाद, हम सारे dy by dx के term को एक तरफ रखेंगे, इन जेनरल हम LHS में रखते हैं, और non dy by dx के term को हम लोग transfer कर लेते हैं, RHS side में, therefore finally dy by dx ही निकलता है, so dy by dx equal to non dy by dx term upon coefficient of dy by dx, so यहाँ पर भी हमने इसको differentiate कर दिया, x के respect में, अब हम dy by dx कॉमर ले लेते हैं, तो इन में x हो गया, और इन में plus 2y है, और यह dy by dx इधार आजाएगा, तो minus 1 हो जाएगा, क्योंकि minus dy by dx है, और उदर हमारा 6 square x, यह 6 square x है, और इसके बाद यह वाला y वाला टम उदर ले जाएगे, तो minus y हो जाएगा, therefore finally dy by dx जो है, वो हमारा 6 square x, 2y minus 1, यह हमारा अंसर हो जाएगा, यह अंसर हो जाएगा, right clear है, आप लोग इससे समझ रहे हो, बिलकु ठीक से, ठीक है, तो अब हम next questions को देखते हैं, next question देखते हैं, इसको मिटाता हूँ, क्योंकि वीडियो आप लोग के पास ही रहेगा, अब कोई ऐसे, अगर यही कुस्ट में, suppose करो, अगर मान लो यही कुस्ट में कुछ ऐसे चेंज हो जाता, मान लो, suppose करो यही कुस्ट में ऐसे देदूं, xy plus y square, plus y square, और इदर यह 10x plus y, अगर मैं यहाँ पर bracket कर दूं, लास्ट कुस्ट में अभी हमने बनाया, वो 10x का टाम अलग था, और y का टाम अलग था, बट अगर इसको twist करने के लिए, अगर इसको difficult करने के लिए, x plus y को अगर हम combine कर दें, तो क्या होगा, तो उस condition में फिर हम वही काम करेंगे, कि differentiate both sides with respect to x, तो ये फिर हमारा x इंटू dy by dx और प्लस y, और यहाँ पे 2y dy by dx, तो 10x, तो 10x का हो जाएगा 6 square x, यानि 6 square x प्लस y, और इंटू फिर जो जिसको x समझे, एक dy by dx और x प्लस y, तो ये फिर 10x का टाम हुआ, 10x का 6 square x और इंटू dy by dx और जिसको हमने x समझा, यानि x प्लस y, तो उस case में फिर इंप्लाइज, x dy by dx प्लस y, प्लस 2y dy by dx, dx इक्वल टू 6 square x प्लस y, और इसका differentiate का हो जाएगा, x का हो जाएगा 1, और y का हो जाएगा dy by dx, y का हो जाएगा dy by dx, तो ये मैंने आपको सवाल को थोड़ा सा ट्विस्ट किया, ऐसे रह सकते हैं, अब यहाँ पे ये टर्म एक बार हिस्से भी multiply है, और एक बार हिस्से multiply है, तो दोनों को separately multiply कर देते हैं, जब 1 से होगा तो ये यही रह गया, और ये six square x plus y into dy by dx, अब जैसे हमने आप लोगों से अभी कहा, कि सारे dy by dx के टर्म को हम LHS में ले लेते हैं, तो दुबारा इसको as it is लिखेने की जुरत नहीं, आप directly इसको लिख लो, कि हमने dy by dx टर्म को common ले लिया, तो इसमें बच गया x, इसमें बच गया plus 2y, और ये term इधर उठके आगया, और minus six square x plus y, ये हमारे dy by dx का टर्म जो multiple था, उसके बाद RHS में हम लोग non dy by dx का टर्म रखते हैं, तो ये एक हमारे non dy by dx का टर्म है, तो six square x plus y, और उसके बाद ये term, इसमें dy by dx नहीं है, तो minus y, तो therefore, therefore dy by dx क्या हो जाएगा, तो जो non dy by dx का टर्म है, यानि six square x plus y, minus y upon upon x plus 2y, minus six square x plus y, ये हमारे answer हो जाएगा, ठीक है, ये clear है आप लोग को, ठीक है, अब थोड़े और different questions लेते हैं, स्टुडेंट्स मैं चाहूँगा, कि आप लोग अपना doubt भी मुझे बताओ, अपना doubt भी मुझे बताओ, सोधर्ट लगेगा कि हाँ ठीक है, आप लोग sincerely कर रहे हो, और जिसको जो particular types पे, या questions पे difficulty आएगी, मैं उसको वहाँ पे clear कर दूँगा, now अब हम लोग आते हैं, question number six, question number six, ये थोड़ा सा बड़ा question है, इसलिए इसको हम लोग कर रहे है, question number six, और sx इतनी सारे question जरूर कर लेंगे, जिससे ये exercise पूरा complete हो गया, उसमें कोई difficulty आपको नहीं रह जाएगी, ठीक है, कहीं कोई फिर दुवारा पढ़ने की जरूरत नहीं है, आप घर में बनाओ, सारे question, सारे concept clear हो गया, x square plus x square y, question number six है, x square plus x square y, x square y plus x y square, x y square, और plus y square, plus y square equal to 81, equal to 81, तो इस case में, फिर अगेन हम वही करेंगे, differentiate both sides, both sides with respect to x, तो यह हो जाएगा 2x, यहाँ पर यह u into v product rule अप्लाए होगा, तो product rule में फिर हमने use x square को रखा, और y का differentiate dy by dx, plus y को रखा, और x का differentiate 2x, ठीक है, यह, और इसके पाद अगेन यहाँ पर फिर u into v लगा, तो x को रखे, और y का 2y dy by dx, 2y dy by dx, और y square को रखे, और x का differentiate 1, और फिर यहाँ पर y square का 2y dy by dx, dy by dx, और equal to, यह 81 coefficient है, constant term है, इसलिए उसका 0, तो जब x square रहता है, तो उसको इसको 2x करते हैं, जब y square रहता है, तो y square का यह x की तरट treat हो रहा है, तो y square का 2y और फिर y का differentiate, मतलब dy by dx, तो 2y dy by dx, इन्हें कोई confusion नहीं रखना है, ऐसा नहीं है कि x square को का differentiate 2x कर रहे हैं, तो y square का भी 2y हो जाएगा, क्योंकि y को मैं x के respect में कर रहे हैं, 2x के case में 2x into dy by dx of x, it means 1, तो 2x into 1 means 2x, but in case of y, 2y into dy by dx of y, right, so now we common in dy by dx, then यह इधर बच जाएगा, x square यहाँ पे term, फिर यहाँ पे हमारा dy by dx का term है, तो plus 2xy, और एक term हमारा यहाँ पर है, तो यह हो जाएगा 2y, और जो भी हमारे non dy by dx के term थे, जैसे यह term है, यह term है, यह non dy by dx का term है, और यह term है, इन तीनों term को हम बाहर कर देंगे, बतलब RHS के साइट में भेज़ देंगे, तो यह minus 2x हो गया, और फिर यह minus 2xy हुआ, minus y square हो गया, अब इन तीनों term में minus है, इसलिए हम minus common ले लेंगे, तो therefore dy by dx equal to, हमने finally minus common ले लिया, तो यह हो गया, 2x plus 2xy और प्लस y square अपोन अपोन x square, x square प्लस 2xy और प्लस y square, तो कोई issues ही नहीं है, implicit function हम लोग जो जो functions पढ़ते जाएंगे, बिलकुल उसका एकदम सारा concept के लिए रहते चला जाएगा, कोई problem नहीं है, हमें देखना है, हमें pattern समझना है, और उसके बाद according to rule हमें चलना है, एकदम perfectly उसको solve होना है, तो यह चीजें हो गया, अब एक और सवाल इसके अंदर में implicit फिर हम लोग inverse wallet पाट पे आएंगे, तो अब एक सवाल 9 number बनाते हैं, साइन स्क्वार वाइड प्लस नाइन नहीं है, यह 7 number है, 7 number है, यह भी important question है, और यह implicit functions के अंदर का जो questions था, इन फैक्ट यह यहीं पे खत्म होता है, फिर हम लोग inverse function का questions देखेंगे, तो इस condition में, इस condition में आब हम एक question number 7 देखते हैं, question number 7, वो है sine square y, sine square y, plus cos xy, cos xy, और equal to 1, cos xy equal to 1, और जब हमने यह देख लिया, तो यह all 1 to 8 number तक का question बन गया, ठीक है, तो अब फिर यहाँ पे वहीं काम करेंगे, कि differentiate both sides, differentiate both sides, with respect to x, तो sine square y का differentiation क्या हो जाएगा, यह sine y का whole square है, मैंने बताय था, कि sine square x को हम लोग क्या लिखते हैं, sine x का whole square, तो वो x square के term पे आ जाता है, यानि x का power n की तरह का derivative हो जाता है, तो जिसका x का power n का derivative, n x का power n minus 1 होता है, ठीक है, तो sine square x का जो derivative मैंने बताय था, वो sine x का whole square, यानि 2 sine x into dy dx of sine x, तो वो फिर 2 sine x into cos x, उसको finally हम लोग sine 2 x भी कह सकते हैं, या फिर अगर ऐसे भी रखें, 2 sine x cos x तो भी चलेगा, तो इसी तरह से sine square y का जो derivative हो जाएगा, ये हो जाएगा 2 sine y, 2 sine y into dy dx of sine y, dy dy dx of sine y, और यहाँ पर cos x y, तो मैंने बताय था, कि जो भी टर्म, जो भी trigonometric ratio, c से start होता है, उन सब का derivative negative होता है, तो पहले इसको हम लोग cos x समझेंगे, तो cos x का minus sine x होता है, इसी लिए यहाँ पर plus minus minus लग जाएगा, minus लग जाएगा, और ये होगे हैं minus x y, और into dy dx of x y, और यहाँ पर जो dy dx of 1 लिखेंगे, वो ऐसे लिख भी सकते हैं, और नहीं तो directly 0 लिख सकते हैं, और sine y का हो जाएगा, cos y dy by dx, dy by dx minus sine x y, यह इसका angle है, और into x y का derivative क्या हो जाएगा, x को रखे y का हो जाएगा dy by dx, और plus y को रखे x का हो जाएगा 1 और equal to 0, अब यह हो जाएगा, 2 sine y, 2 sine y cos y, इसको हम लोग sine 2y भी कह सकते हैं, और ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है, तो 2 sine y cos y dy by dx, dy by dx, minus, इसको जब multiply करेंगे, तो x sine x y, x sine x y, और plus y, x sine x y, dy by dx, यहाँ पर भी इसके साथ लग गया, इसको इससे multiply करेंगे, तो dy by dx, और plus sine x, sine x y, और इधर हो गया, y, और equal to 0, right, it's okay, fine, so then, sine x, x, sine x y, dy by dx, यह इसका angle है, यह इसका angle है, dy by dx, plus y, sine x y, अब हम जितने भी, जो जो टर्म है, dy by dx के हैं, उसको हम एक तरफ रखेंगे, तो 2 sine y cos y, 2 sine y cos y, और फिर minus x sine x y, x sine x y, और equal to, यह जो टर्म है, उसको उधर वेज़ दिये, तो minus y sine x y, y sine x y, hence, therefore, dy by dx, तो सबल कैसा भी रहे, कोई भी पेचिदार है, हम system से चलेंगे, system को follow करेंगे, rules को proper तरीके को follow करेंगे, कोई सूज नहीं आएगा, तो यह minus y minus y sine x y, y sine x y, upon two sine y, two sine y cos y, यह minus minus x sine, x y, यह हमारा dy by dx का result आगया, ठीक है, is it clear? यह हमारा dy by dx का result आगया, अब हम लोग inverse function के बारे में देखते हैं, inverse function वाला जो derivative होता है, इन्वर्स फंक्सल जिन में सपोर्ज जैसे सब हम question number 9 है, question number 9, अब यहाँ पर कहता है, y equal to, y equal to sine inverse, sine inverse 2x, 2x upon 1 plus x square, 1 plus x square, अब हम लोगों ने देखा था, कि sine inverse x से cosec inverse x तक का differentiation क्या होता है, वो very first class में हमने उसको लिखवाये था, ठीक है, अगर sine inverse x का होता है, 1 upon under root 1 minus x square, अब अगर इस case में, हमारे लिए यह x है, और d by dx of, d by dx of, sine inverse x जो हमने देखा था, 1 by under root 1 minus x square, इनमें इस x के बदले में, अगर इतना बड़ा term हम यहां रखेंगे, तो एक तो सबसे पहले यहां पे complex बन जाएगा, 1 minus 2x upon 1 plus x square का whole square, into, जिसको x समझते हैं, d by dx of this, तो जब इसको d by dx करेंगे, वहां पर फिर एक बार cosine tool अपलाई होगा, उसके बाद जब हम यहां solve करेंगे, तो 2x का whole square हो जाएगा, 4x square, और यहां पर फिर वो जो square है, यहां पर भी है, तो a plus b का whole square लगेगा, और फिर वो a plus b का whole square पिर यहां पे lcm लेंगे, फिर this minus this, फिर इन दोनों को merge करेंगे, उसके उपर root रहेगा, वो फिर break भी नहीं होगा, कटेगा भी नहीं, ऐसे root में फसेगा, और into एक बड़ा सा part इसके बाद, जो कि d by dx हो, तो इस तरह से हम नहीं करेंगे, तो वहां पे हमें थोड़ा सा logically solve करना पड़ता है, हम यहां पे x को, कोई trigonometric ratio हम मानते हैं, sin cos 10 cos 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 cos, ऐसा trigonometric ratio मानते हैं, जो हमें एक formula दे, और हमारा जो expression है, वो बिलकुल एक formula में बदल जाए, एक direct, एक छोटा सा term आ जाए, तो अगर मैं यहां पे x को 10 theta मानूं, तो यह 2 10 theta upon 1 plus 10 square theta हो जाएगा, और class 11th में, हमें जब भी कभी हम calculus पड़ते हैं, तो इसका बिलकुल back, हमको trigon का बिलकुल एक अच्छा idea, concept mind में लेके चलना पड़ता है, सारे formula's को, अगर यहां पे मैं sin theta मानूंगा, तो 2 sin theta upon 1 plus 10 square theta, वो कोई formula नहीं है, ऐसे ही cos में नहीं है, cot में नहीं है, sec में नहीं है, cosec में नहीं है, only 10 में है, तो हमें यह जानना पड़ेगा, कि हमको directly क्या मानें, और फिर यहां पे हम लिखेंगे, कि let x equal to 10 theta, let x equal to 10 theta, तो इससे हम अगला line लिख लेंगे, theta equal to 10 inverse x, अगर कभी भी expression में आगे चलकर, हमारा theta का terms आएगा, तो उसको हम replace करेंगे, तो उसका value हम लिखेंगे 10 inverse x, तो theta equal to 10 inverse x, आप चाहो तो इसको घेर लो, या मत घेरो, कोई issues नहीं है, अब y हो गया हमारे पास, sine inverse 2 10 theta, 2 10 theta upon 1 plus 10 square theta, 2 10 theta upon 1 plus 10 square theta, तो sine inverse ये हो गया, sine 2 theta का formula है, sine 2 theta का, और sine inverse sine कट जाता है, तो ये बच्च गया 2 theta, अब कैसे हमने बताये था, sine inverse, sine inverse sine x, ये x होता है, और sine sine inverse x, sine sine inverse x, ये भी x होता है, sine और sine inverse, एक दूसरे का reciprocate process है, तो वो दोनों cancel out हो जाता है, तो बाद में जो ये है, वो बच गया, तो इस तरह से 2 theta हो गया, और theta मतलब क्यों हो गया, 2 10 inverse x, और वैसे भी हमें जानना है, कि क्योंकि सवाल x के term में है, इसलिए इसका answer, इसका जो derivative है, differentiation है, वो भी हमें x के term में ही देना पड़ेगा, theta तो हमारा अपना माना हुआ variable है, यहाँ पे हम alpha, beta, gamma, kappa, sci, 5, कुछ भी मान सकते हैं, so in that case, y equal to 2 10 inverse x, hence, dy by dx, dy by dx equal to 2 upon 1 plus x square, 10 inverse x का derivative, 1 plus x square होता है, तो इस तरह से, यह चीजे हमारा, inverse function का, यह चीजे clear हो गया, अब हम next question पे आते हैं, next question, इस तरह से 10 number में, question number 10 में, हम x को 10 theta मानेंगे, तो वो फिर 10 3 theta का formula हो जाएगा, फिर से वही हो जाएगा, same, same तरीका follow करेंगे, 10 number question में, let x equal to 10 theta, therefore theta equal to 10 inverse x, तो वो हमारा y equal to 10 inverse 3 10 theta, minus 10 q theta, upon 1 minus 3 10 square theta, तो वो फिर 10 3 theta का formula है, तो 10 inverse 10 3 theta, 10 inverse 10 cut गया, 3 theta बचा, फिर वो theta को replace करेंगे, तो 3 10 inverse x, फिर उसका derivative क्या हो जाएगा, therefore dy by dx equal to 3 upon 1 plus x square, यहाँ पे 2 upon था, वो 3 upon 1 plus x square हो गया, 11 number में, फिर से हम x को 10 theta मानेंगे, क्योंकि यहाँ पे 1 minus 10 square theta, upon 1 plus 10 square theta, वो cos 2 theta का formula होता है, तो cos inverse और cos 2 theta में, वो cut गया, तो 2 theta बचा, यानि फिर से वोई हो गया, 210 inverse x, तो उसका जब derivative निकालेंगे, तो dy by dx equal to 2 by 1 plus x square, राइट, अब हम लोग यहाँ पे देखते हैं, कि 12 number, 12 number में, आपको थोड़ असा, 11 में, directly cos inverse cos 2 theta मिला था, तो cos inverse और cos हमने काट दिया था, वो काट करके दिखाना नहीं है, वो अपने आप cancel out हो जाता है, लॉग अट्रिगों में हम काट के नहीं दिखाते, तो उस condition में, यहाँ पे हमारे 2 theta, यानि 2 by 10 inverse x, तो 9, 10, 11, 3 ओ, clear हो गया, 12 में, हलका सम change क्या करेंगे, उस चीज़ उसकों को देखना है, question number 12, question number 12 है, यह अंदर वाला हम 10 theta मानेंगे, और वो cos 2 theta में बनेगा, क्योंकि 1 minus 10 square theta by 1 plus 10 square theta, वो cos 2 theta होता है, बट हमारे बाहर sin inverse है, इसलिए उसको भी हम, उस cos को भी हम sin में convert करेंगे, तो हम कैसे convert करेंगे, हम यह मालूम है, sin 90 minus theta cos theta होता है, cos 90 minus sin theta, जो 10th class में हम लोग complementary angles का formula पढ़े हैं, तो वैसे ही change करेंगे, तो यहाँ पे question number 12, तो थोड़ा हम लोग करते हैं, तो y equal to y equal to sine inverse sine inverse 1 minus x square upon 1 plus x square, जाहिर से बात है, जैसे अभी हमने कहा, कि हम x को 10 theta मानेंगे, तो let x equal to 10 theta, इस तरह से theta equal to 10 inverse x, तो अब यह हो जाएगा हमारे पास y equal to sine inverse 1 minus 10 square theta, 10 square theta upon 1 plus 10 square theta, 10 square theta, और यह हो गया sine inverse, sine inverse cos 2 theta, और वहाँ पे हम लोग हमारे यह दोनों सेम आ जाता था, तो तो हम कार्ट देते थे, cos sine inverse रहता था तो यहां साइन आता था, cos inverse तो cos आता था, अब इसको हम लोग sine में convert करेंगे, तो sine inverse, इसको cos theta, तो sin 90 minus theta, sin 90 यानि कि pi by 2 और minus theta, यह हमारा theta, ऐसे, cos theta को हमने sin 90 minus theta कर दिया, अब यह कट गया, तो हमारे पास pi by 2 minus 2 theta, और यह pi by 2 minus 2 theta हमारे के है, 10 inverse x है, 10 inverse x है, अब नाव डिफ्रेंशियेट बोथ साइट, नाव डिफ्रेंशियेट बोथ साइट, बोथ साइट, विच रिस्पेक्ट टू x, तो dy by dx, dy by dx, यह 0 हो जाएगा, यह 0 minus 2 upon 1 plus x square, finally यह minus 2 upon 1 plus x square हो गया, तो ऐसे ही हम करते हैं, ऐसे ही करते हैं, और तिर यहाँ पे 13 number में, सिमिलर तरीके से x को 10 theta मानेंगे, तो वो अंदर में 2 10 theta upon 1 plus 10 square theta, वो sine 2 theta आ जाएगा, बहार हमारा cos inverse है, अंदर sine 2 theta है, और अंदर वाले को फिर हमने उसको, cos pi by 2 minus 2 theta लिखेंगे, अब दोनों cos inverse और cos कटेगा, pi by 2 minus 2 theta हो जाएगा, pi by 2 का डिफ्रेंस इसे जीरो, और minus 2 upon 1 plus x square हो जाएगा, इसी तरह से, 14 number में x को, हम sine theta मान लेंगे, cos theta भी मान सकते हैं, अगर हम x को sine theta मानेंगे, तो ये जो x greater than 1 by root 2, less than 1 by root 2 है, इससे आपको यहाँ पे कोई लेना जेना नहीं है, इसको आपको देखके, कोई ऐसे कोई गबडाट नहीं होनी चाहिए, तो x को हम sine theta मानेंगे, तो फिर क्या बन जाएगा, 2 sine theta into under root 1 minus sine square theta, और वो cos theta बन जाएगा, यानि 2 sine theta cos theta, तो sine 2 theta हो गया, तो sine inverse sine 2 theta, यानि कि 2 theta हो गया, तो 2 theta, theta क्या था हमारा, theta क्या था हमारा sine inverse x था, बस 2 upon, जब हम उसका differentiate करेंगे, तो 2 upon under root 1 minus x square हो जाएगा, राइट, अब हम एक 15 number बनाते हैं, फिर ये exercise 5.3 का एक-एक questions अम लोग ने discuss कर लिया, exercise 5.3 का 15 number, question number 15, क्या है, तो y equal to sec inverse, y equal to sec inverse, sec inverse 1 upon, 1 upon 2 x square minus 1, अब हमें देखना चाहिए, कि ये फिर से range जो दिया है, range का कोई ऐसा issues नहीं है, तो अगर हम x को फिर हम sine theta मानेंगे, तो 2 sine square theta minus 1 का कोई formula नहीं है, हाँ, cos theta मानेंगे, तो वो 2 cos square theta minus 1 जो है, वो cos 2 theta होता है, और 1 by cos मतलब sec हो जाएगा, फिर और अगर हम 10 cos sec मानेंगे, तो उसका कोई formula नहीं है, तो कोई एक certain formula ही apply होता है, तो अब हम यहाँ पे मानेंगे, कि let x equal to cos theta, x equal to cos theta, इससे हमारा theta equal to ये cos इदर आ गया, तो cos inverse हो जाएगा, cos inverse x हो जाएगा, अब y हो गया, sec inverse, sec inverse 1 upon 2 cos square theta minus 1, यानि कि sec inverse, sec inverse 1 upon cos 2 theta, और ये फिर हो जाएगा, sec inverse, sec inverse, sec 2 theta, और फिर हो जाएगा 2 theta, और 2 theta, तो 2 इसका मतलब हो गया, 2 cos inverse x, 2 cos inverse x, और जब differentiate करेंगे, तो dy by dx, equal to, 1 upon under root 1 minus x square, और आगे minus, क्योंकि cos है, ठीक है, तो इस तरह से, हमारा implicit function, finish हो गया, inverse function, finish हो गया, अब हम लोग, logarithmic function लेते हैं, अब हम लोग, exercise 5.4, के लिए logarithmic function लेते हैं, लोगरिथ्मिक function लेते हैं, तो इन में हमें, तीन formula को, ध्यान में रखना चाहिए, लोग m into n, equal to, लोग m plus, लोग n, लोग m by n, m by n, इक्वल to, लोग m, minus log n, लोग n, लोग m, लोग m का पावर n, इक्वल to n log m, लोग m, लोग m, ये तीन हमें log का formula को ध्यान में रखना चाहिए, और यहां पे जो भी base, by default base 10 है, यहां पे जो कुछ भी base होगा, वो सब जगा, यहां अगर 5 base है, तो यहां भी 5 base है, यहां अगर कुछ भी base है, वही base यहां पे replicate करता है, तो इसी में फिर हमने देखा था, कि d by dx of a का power x, जो है, वो होता है, a का power x, log a, base e, और d by dx of, e का power x, जो है, वो e का power x ही, तो पीछे हमने सिर्फ e का power x, या a का power x का, direct formula देखा था, अब हो सकता है, यहां पे उसमें कुछ chain rule का apply करना पड़े, हो सकता है, कुछ others rule भी apply करना पड़े, तो अब हम लोग देखते हैं, यही concept है logarithmic functions का, और इनमें, सारे use, जैसे कि हमने, पीछे भी देखा, implicit function में, और आगे भी देखेंगे, आगे भी देखेंगे, उनमें कहीं पे भी, जो जो चीजें हम लोगोंने पड़ रखा है, वो chain rule हो, चाहे कोसेंट rule हो, प्रड़क्ट rule हो, वो कहीं पे भी apply हो जाएगा, आगे further implicit rule भी, कहीं पे भी apply हो जाएगा, तो थोड़े दो-तीन questions हम लोग यहां, exercise 5.4 में 10 questions हैं, इनमें कुछ, इनमें कुछ difficult questions directly देखते हैं, जैसे first, second, third, इनमें भी बहुत ही easy questions हैं, तो हम यहां पे देखते हैं, question number 4, exercise, exercise 5.4 का question number 4, यह सब important question है, exemption point of view से CBSC वगरे में आते हैं, sine 10 inverse, sine 10 inverse e का power minus x, क्या है, y equal to sine 10 inverse, 10 inverse e का power minus x, ऐसे है, रएट, पहला number question क्या है, first number question e का power x upon sine x, e का power x upon sine x, यह आप लोग को कैसे करना है, direct question rule लगा देना है, नीचे sine x का whole square हो गया, sine x को रखेंगे, लिखेंगे, d by dx of e का power x, minus e का power x को रखेंगे, d by dx of sine x, बहुत ही simple, बिल्कुल direct, फिर second number question जो था, वो e का power sine inverse x है, e का power sine inverse x, यह हमें कैसे करना चाहिए, तो हमें मालूम है, कि e का power x का जो derivative है, वो e का power x ही होता है, लेकिन, अगर उस x के जग़े में कुछ और रहता है, तो उसको एक बार into के बाद, into d by dx of that, हम एक और बार करते हैं, तो यहाँ पे y equal to e का power sine inverse x है, तो हमें कैसे करना चाहिए, तो differentiate both sides with respect to x, तो dy by dx equal to, e का power sine inverse x, into d by dx of sine inverse x, फिर e का power sine inverse x, into sine inverse x का derivative क्या होता है, 1 by under root 1 minus x square, यह हो गया answer, third number में है, e का power x का power x, e का power x का power x, तो इसमें हम कोई सूज नहीं है, हम e का power x को एक साथ रख सकते हैं, हम y equal to, इस सवाल को भी मैं आपको बता देता हूं, चलो अब मैं fourth number start करके, फिर उसको third number बता देते हैं, एक सेकन में y है कि x है, वो चेक कर लेता हूं, उसको, e का power x square, third number जो question है, वो e का power x square, तो वो जब differentiate करेंगे, तो बहुत easy, e का power x square ही रह जाएगा, और into d by dx of x square, x square का फिर डेरिवेटिव 2x हो गए, तो 2x e का power x square, ये हमारा answer होगे, तो first, second, third, मैंने आपको भरबली बता दिया, और ये उमीद है कि आप तीनों सवाल, बड़े आराम से समझ जाओगे, तो जो easy question थे हैं, इसलिए मैंने इसको लिख के discuss नहीं किया, अब question number four, ये थोड़ा सा tricky है, और थोड़ा important है, difficult है, ये question exam में आते हैं, तो इसको हम लोग देखते हैं, sin 10 inverse e का power minus x, तो students, हम differentiate करते हैं, derivative करते हैं, तो ये shortcut में differentiate, both sides, with respect to x, with respect to x, तो ये होगे हमारा, dy by dx equal to, ये पहले chain rule apply होगा, chain rule apply होगा, तो sin x, अब sin x का क्या होगे, cos x, तो ये होगे, cos x का होगे, 10 inverse e का power minus x, और into dy by dx of, 10 inverse e का power minus x, ये होगे, sin x का होगे, cos x, into dy by dx of, जिसको x अने समझा, अब ये फिर से same, cos 10 inverse, 10 inverse e का power minus x, into, यहाँ पे, 10 inverse x का function, तो बिलकुल, बारीके से सवाल को समझना है, एकदम step by step, अब ये, 10 inverse x का function, apply होगा, तो हमें मालूम है, कि 10 inverse x का derivative, 1 upon 1 plus x square होता है, और जैसा कि, मैंने आप लोग को, पहले बताया हुआ है, एक ही बार, एक ही लाइन में, दो बार, डिफरिंसिप नहीं लिखना चाहिए, बहुत सारे बच्चे, क्या करते हैं, इसका ये हुआ, फिर उसके अंदर का, ये हुआ, फिर उसके अंदर का, ये हुआ, तो ये one marker question के लिए तो चल जाएगा क्योंकि वहाँ पे सिर्फ answer से मतलब है लेकिन अगर ये two marker का भी question है तो वो teacher उसको काड़ देंगे क्योंकि वो नहीं चलेगा एक ही line में सब का मुझे सब का answer मालूम है मैं एक ही line में answer बोल सकता हूँ क्योंकि इसके ये answer हो जाएंगे लेकिन मैं हर एक steps आपको दिखाना चाहता हूँ क्योंकि आपको इनी steps को follow करने है CBSC में एक designed steps है कि ये steps आपको लिखना चाहिए और कौन से steps आप jump कर सकते हो जो बिलकुल minute steps हो या जो बिलकुल understanding steps हो जो clear cut हो उन steps को आप jump कर सकते हो बट जो important steps हो सवाल के लिए उनको आपको mention करना चाहिए करना होगा तभी आपको पूरे marks मिलेंगे और नहीं तो marks कर जाएंगे तो 10 inverse e का power minus x ये 10 inverse x की तरह हो गया तो 1 by 1 plus ये x है इसका square और into फिर d by dx of e का power minus x अब ये हो गया cos cos 10 inverse cos 10 inverse e का power minus x upon upon यहां पे upon 1 plus e का power minus 2x power आपस में multiply हो जाता है और e का power minus x का derivative e का power minus x ही हुआ और फिर minus x का derivative हो गया minus 1 तो यहां पे आगे minus और यहां पे आगे minus और यह हो गया आपका answer तो ऐसे हम लोग ऐसे सवल बनाएंगे ठीक है उसके बाद अब आप आजाओ सेवन नम्बर कोशिट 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 नम्बर सेवन कोसिन नंबर सेवन वह क्या है मैं सब इंपोर्टेंट और ट्रेकी कोसिन उठाना चाहता हूं ताकि आप लोग बाकि सब कोसिन जैसे मैंने बताया आपको सारे कोसिन बहुत बहुत बाकि सारे सवाल आप लोग से बन जाएंगे क्योंकि इसी सारे पर बेज़ रहें तो कोसिन नंबर सेवन हैं अंडर रूट ई का पावर अंडर रूट एक्स तो देखो यह कुछ नहीं है यानि y equal to 8 तो अंडरूट पहले अंडरूट एका पावर अंडरूट एक्स यह अंडरूट एक्स तो ठीक है और यह होगे उसके बाद अब यह कैसे अप करोगे तो हम सबसे पहले यह differentiate x और यह路ट एकिसे अप१न देन्हें विश्फेक्ट प AIDS टो यह कलिकर दे लिएक्स और यह mi यहीं पहले तो औरसके और पहले क्या हो रहा है रूट और यह आपका एक्स है रूट एक्स तो रूट एक्स का वन बाय टू रूट एक्स मैंने बताया था वन बाय एक्स का डेरिवेटिव माइनस वन बाय एक्स स्कूर रूट एक्स का वन बाय टू रूट एक्स यह सब कहा था कि यह सब बहुत यूज तू है बहुत ज़्यादा आपको यूज में आएगा इसलिए बिल्कुल आपको माइंड में बैटा के चलो फिर बार बार निकालने का ज़रुत ना पड़े तो वन बाइटू रूट एक्स इन्टू डी बाइडी एक्स इन्टू डी बाइडी एक्स ऑफ एका पावर रूट अब यहां पर जिसको डी बाइडी एक्स करते हैं उसको हम लोग ब्रैकेट मिली सकते हैं अब यह हो गया वन बाइडी एक्स ऑफ रूट एक्स और इन्टू फिर एका पावर एक्स की तरह का है तो एका पावर एक्स की तरह का है तो एका पावर एक्स ही हो गया और root x d by dx of root x तो अब ये फिर ये उपर numerator में e का power root x upon 2 दिस बच e का power root x और इंटू फिर वहाँ पे 1 by 2 root x 1 by 2 root x root x का अब ये 2 to मिलकर 4 हो गया बस अब ये e का power root x upon 4 root x into under root e का power root x तो बहुत सारे सवाल आप लोग को देखने में उल्जा हुआ या उटपटा लगेगा बट सिस्टम से अगर आप देखोगे चलोगे कैसे हमको follow करना चाहिए तो वो फिर बिलकुल इजी लगेगा अब इसमें एक और सवाल है आपका तो इस तरह से हमारा आज इंवर्स फंक्शन लॉगरित्मिक फंक्शन ये चीजे और लॉग के कुछ और सवाल आपके आएंगे वो आगे चलकर आएंगे अभी अगले अगले एक्सरसाइज में तो उस कंडिशन में अब हम एक कोशन नंबर 10 देखते हैं dy by dx equal to cos x का pattern है तो minus sin x तो minus sin ये same रह जाएगा log x plus e का power x into dy by dx of log x plus e का power x ये हो गया ये cos x का pattern है तो minus sin x हो गया derivative उसका और फिर into dy by dx तो यही मैं कहता हूँ कि मैं एक ही line में हम उनका भी derivative नहीं निकालते हैं एक ही line में तो इस तरह से अब ये हो गया minus sin log x plus e का power x और into इसका derivative 1 by x और plus e का power x का e का power x और यही आपके answer हो गया तो इस तरह से exercise 5.3 और 5.4 को हमने cover कर लिया अब इसी में इसी में logarithmic differentiation में ही अभी और कुछ parts हैं वो चीजें हम लोग दिखलाते हैं कि हम लोग discuss करते हैं कि कहां पर हम लोग लेते हैं क्योंकि अभी log x का term आया basically log x को लेकर जब हम सवाल बनाते हैं जब काफी complex function रहता है तो वहां हम log लेते हैं तो वो सवाल अभी हमने cover नहीं किया तो उन सवालों को भी हम थोड़ा से देख लेते हैं जो purely logarithmic functions अब हमारी पास आएगा क्योंकि अभी अभी जो हमने किया basically वो हमारा logarithmic functions में log सिर्फ यूज में आ रहा था ठीक है तो exponential यूज में आ रहा था sometimes log का term था बट अब purely जिनमें हमें log लेकर ही solve करना है और वो काफी complex सवाल होता है तो कहां हम log लेते हैं किस तरह के सवालों में हम log लेकर बनाते हैं अगर हमारा questions बहुत भारी भरकम difficult complex है जिनको हमें normal तरीके से बनाने में काफी लंबा हो जाएगा बहुत ज़्यादा उसमें हमारा time जाया हो सकता है तो वैसे questions में अगर हम log लेके बनाएंगे तो बहुत ही simple way में बहुत easy way में बन जाएगा दूसरा अगर हमारा questions कभी भी x के उपर में function का power function अगर हमारा कभी भी अगर हमारा सवाल function का power function के term में रहता है अगर जैसे x और y को हम लोग function treat करते है function का power function रहता है यानि की x का power x रहता है x का power y रहता है y का power x रहता है तो ऐसे situation में या फिर complex function अब कैसे situation को कैसे function को मैं complex function कहना चाह रहा हूँ वो मैं आपको बताता हूँ तो ऐसे scenario में हम लोग log लेके solve करते हैं log लेके solve करते हैं जैसे एक सवाल आपको मैं दिखाता हूँ जैसे एक सवाल मैं आपको दिखाता हूँ माल लेते हैं हम लोग example 30 ऐसे देखते हैं यहां पर की x-3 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 into x square plus 4 x square plus 4 upon upon 3 x square 3 x square plus 4 x plus 4 x plus 5 का under root अब सुचो अगर मैं इसको बगैर log के solve करूँ तो हमारे कितना मामला फजेगा कितना struck होएगा यह पहले हमें root x की तरह बनेगा 1 by 2 root under this much अभीक से दिक हम लोग क्या कर सकते हैं इन दोनों को multiply कर सकते हैं this into this multiply कर सकते हैं तो एक हमारे पास यहां पर quarter cubic हो गया और अपोन यह quantity का है जो कुछ भी है तो अगर मैं normal solve करूँ तो यहां पर 1 by 2 root this into d by dx of d by dx of यहां this much upon this much अब वो फिर कोसेंट रूल जो apply होगा तो वो कितना बड़ा बन जाएगा ultimately वो calculations कितना large scale में चला जाएगा इसलिए उसको बहुत ही simplify करने के लिए बहुत ही छोटे तरीके से solve करने के लिए हम लोग log लेते हैं और यहां पर कहते हैं taking log with the side taking log with the side और इसके यहां पर यह हो जाएगा log wire और log wire basically यह log log और इन तोनों को चाहो तो multiply कर दो नहीं भी कर सकतो कोई ऐसा issues नहीं है अगर यहां पर नहीं भी करते हो तो x square plus 4 कर दोगे अच्छी बात हैं नहीं करोगे तब भी कोई issues नहीं है plus 4 x plus 5 और का power इतना का power क्योंकि यह log बात में हमें लिया इतना का power 1 by 2 है क्योंकि under root को हम 1 by 2 कहते हैं तो जब 1 by 2 हमने कहा तो यह log हमने एक formula देखा था log m का power n जो n log m होता है तो power उठके बाहर आ जाता है यानि कि 1 by 2 log this हो गया तो log this हो गया राइट 1 by 2 log this upon this अब फिर से वहाँ पे m upon n लग गया log m upon n लग गया जो अभी इनने लिखा था log m upon n और वो हो जाएगा log m minus log n तो देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा log m log m मतलब यह आपका है log m minus log 3x square plus 4x plus 5 log m minus log m तो एक ही साथ हमारा log m का power n भी अपलाई हो गया log m upon n भी अपलाई हो गया और अभी यह भी formula अपलाई हो गया log m into n m into n यह होता था log m plus log n तो जो यहाँ पे अपलाई हो गया log m into n तो अब यह 1 by 2 इसको फिर से लिख लेंगे log x minus 3 log x minus 3 plus log plus log x square plus 4 और minus log log 3 x square plus 4 x plus 5 इतना अब यह चीजे हो गया हमारा log दिसमेंज अब इसको जब हम derivative और इधर हमारा log अब इसको जब हम डेरिवेटीव और इधर हमारा log